असलाम अलेकुम वरहमतुलाह वरकातु। अल्हम्दुलिल्लाः पेर्शियन गल्फिन दे मननी लूड़े राहताइट। उन्हें बच्पन में ही सोच लिया था कि वो पैदल हच करने के लिए जरूर जाएंगे। जब वो भारत में सफर कर रहे थे तब वो एक दिन में 40-45 किलोमेटर पैदल चलते थे। पर पहुंचेंगे तो उन्हें पाकिस्तान का वीजा दे दिया जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और जैसा कि हम जानते हैं कि किसी देश में बिना वीजा के हम एंटर नहीं हो सकते। सबी को यही लगा था कि शेयाब को कुछ दिनों में वीजा मिल जाएगा। लेकिन पाकिस्तान सरकार ने वीजा देने में बहुत समय लगा दिया। जब तक उन्हें वीजा नहीं मिला तब तक वो पंजाब के खासा गाउं के आफिया किट स्कूल में रुके रहे। वहां के ओनर जुनेद भाई ने शेयाब को पूरा सपोर्ट किया। शेयाब पंजाब में रोज पैदल चलते थे जिससे कि उनकी प्रैक्टिस होती रहती थी। जब तक शेयाब भाई का सफर शुरू हो तब तक लोगों ने उनके बारे में कई प्रकार की बाते करी थी। और लोगों को ये लगने लगा था कि उन्होंने ये सब कुछ फेमस होने के लिए किया है। और अब वो अपना सफर शुरू नहीं कर रहे हैं। और वीजा ना मिलने का यहां पर बहाना बना रहे हैं। और लोगों को ये ही लगा था कि वो अपना सफर पूरा ही नहीं करेंगे। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि वो घर वापिस चले गए हैं और उन्होंने इसके बारे में किसे को बताये नहीं हैं। और शियाब की एक और फेक नियूस फैली की वो चाइना से होकर सफर करेंगे। वो खुफिया तरीके से सफर कर रहे हैं। लोगों ने उन्हें बहुत ज्यादा ट्रॉल किया। लेकिन शियाब भाई ने इन सब चीजों के बारे में नहीं सोचा कि लोग क्या कह रहे हैं। उन्होंने बस वीजा मिलने का इंतजार किया। और पांच मैने के लंबे समय के बाद शियाब को पाकिस्तान का वीजा मिल ही गया। ये सबी की दुआओं का असर था कि उनका सफर फिर से शुरू हो गया। और सबी लोग ये जानकर बहुत खुश होए कि शयाब को वीजा मिल गया है। और शयाब जब बार्डर क्रॉस कर रहे थे तो उनके आखों में खुशी क्यांसू थे। जैसे ही शयाब पाकिस्तान में एंटर होए तब बहुत सारे लोग उनके स्वागत के लिए खड़े थे। वहाँ शयाब को पूरी सिक्योरिटी दी गई थी और शयाब भाई जैसे जैसे आगे चलते गए लोग उनसे मिलने के लिए आने लगे। और वहाँ इतनी भीड हो गई थी कि शयाब को निकलने में भी काफी मुश्किल हो रही थी और वहाँ रास्तों से निकलने में बहुत समय लग रहा था। वहाँ के फेमस यूटीवर रोशन भाई ने शयाब का पूरा ध्यान रखा। और शयाब ने बताय था कि वहाँ पर उनका बहुत अच्छे से स्वागत हुआ और वहाँ उन्हें कोई भी परिशानी नहीं हुई। और बाद में ये पता चला कि उन्हें सिर्फ 72 घंटों का वीजा मिला है और 72 घंटे खतम होते ही प्लेन से शयाब भाई को इरान जाना पड़ा और लोगों का कहना है कि पाकिसना सरकार ने इस सब कुछ जान बूच कर किया है ताकि शयाब अपनी यात्रा में सफलना हो है और वो अब अपना समय बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना चाते कहा जा रहा है कि इरान में अब ठंड थोड़ी कम हो गई है और बरबारी भी बहुत कम हो रही है और शयाब वहां बहुत ही खुशी से सफर कर रहे है वो वहां अकेले ही सफर कर रहे है और उनके साथ वहां हसीब भाई जो कि पाकिस्तान के रहने वाले हैं उन्होंने कहा कि शयाब जब तक इरान में हैं उनके रहने और खाने का खर्चा वही उठाएंगे और कल शयाब भाई ने 40-45 किलोमेटर की दूरी तै करी थी और वो रोज 40-45 किलोमेटर पैदल चलते हैं शयाब इराक बॉर और से 100 किलोमेटर की दूरी पर है कहा जा रहा है कि शयाब के पास एराक और कुवेत का वीज़ा नहीं हैं लेकिन जब तक वो इराक बॉर्डर पर पहुंचेंगे उन्हें इराग का वीजा मिल जाएगा और उन्होंने 4500 किलोमेटर की दूरी तै कर ली है और जब से उन्होंने अपना सफर शुरू किया है तब से उन्होंने 4500 किलोमेटर की दूरी तै कर ली है शिहाब बहुत स्यादा महनत करके यहां तक पहुंचे हैं उम्मीन है उनके सफर में तो अपना सफर जरूर पूरा करेंगे और 2030 का हज मुकमल करेंगे कहना बहुत असान होता है लेकिन करना बहुत मुश्किल होता है लोगों को यही समझ नहीं आता कि पैदल सफर करना इतना असान नहीं होता हर को ऐसा नहीं कर सकता और शिहाब जैसा कोई भी सोच नहीं सकता इ लेकिन शियाब तो बस आगे बढ़ते जाएंगे, उन्हें तो बस अपनी मन्जिल तक पहुँचना है। उमीद करते हैं कि शियाब का सफर समय से पूरा हो जाए, उन्हें अपने सफर में कोई दिक्कत ना है, तो हम सब बस ऐसे ही उनके लिए दुआ करते रहेंगे। दोस्तों कैसे लगी आपको हमारे आज की वीडियो, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और हाँ जाते जाते, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फो रही है, जिससे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें,